बचपन से ही हेमंद पात्रवा अपने नाना के घर में रहता था नाना उसे बसाना चाहते थे पर मामा एतराज जताया करते थे बात बात पर रोपने टोपने वाले मामा निलकान से चिड़ गया था भगना हेमंद वो कई दफ़ा अपने मामा को समझाया बुझाया भी था और बोला करता था कि नाना की इच्छा पर ग्रहन मत लगाईए वो जैसा चाहते हैं उन्हें करने दीजिये हेमंद के नाना जमीन खरीद उसे बसाना और आगे बढ़ाना चाहते थे जब हेमंद को लगा मामा अपनी हरकत से बाज नहीं आएंगे तब उसने खतरना की रादा बढ़ा लिया और उसने काटा बने मामा का मदर कर नाले में फेक दिया बीते 10 जुलाई को मामा नील कांद की डेड बॉडी पुलिस ने बरामत की थी उनकी लाज जमसेदपूर कोवाली थाना च्छेतर के बड़ा भाल की जामदा गाओं के बरसाती नाले में पाई गई थी तब पुलिस को कुछ भी समझ नहीं आया कि नील कांद की हत्या किसने और क्यों की है जमसेदपूर के पुलिस कप्तान डॉक्टर तमिल वार्ण ने पेशल टीम का गठन किया गठिट टीम 24 घंटे के अंदर हत्यारे भगना को गिरफतार कर लिया सुने क्या बोले जमसेदपूर के रूरल स्पी मुकेस कुमाल लुनियाक कोषूचना की सत्यापन के खाना परवारी वहां पहुंचे तो उनके दोरह देखा गया कि बरशाथी नाले में एक सव और बाईक को वहां पाया गया आसफास के लोगों और मरतक के परिजनों से जब पैचान करा गया तो सव की पैचान निरकांत पात्र जो की कोवाली खाना के ही बामन वासा गाओं का निवासी था, के रूप में की लए। टीम के दोरा 24 गंटे के लंदर ही कान का अद्वीय दिन किया गया थता हत्या के आरोप में म्रतक के ही भांजे साराइकला करसावा के राजनागर निवासी हेमंद पात्रा को गिरबदार किया गया इनकी निसान देई पर गटना को कारिद करने में परियुक्त पत्थर उसके दवारा जो पहने हुए कपड़े साराब की बोतल और इस बाइक को बरामत किया जो इसमें ज को वहीं पे जमीन देकर बसाना चाहते थे प्रंतु मृतक के मामा निलकान पत्रा इस बात से हैसमत थे इनके बीच में पूरू में भी इस चीज़ को लेके बराबर मार पीटोल जगड़ा होते रहा है तो इसी के करम में इसके अभियुक्त पत्रा दवारा मामा को मारने की कोहराम लाइफ के लिए जमसेदपूर से विनोत केश्री की रिपोर्ट